नमस्ते साथियों, जब आप अपने दोस्तों से बात करते हैं, अनौपचारिक तरीके से बातचीत कर रहे होते हैं, तो आपका प्रवाह शानदार होता है। बातचीत में आप कहीं नहीं अटकते और सामान्यतः ठीक-ठाक तरीके से बात कर रहे हो। लेकिन जैसे ही आप किसी मंच पर जाकर खड़े होते हैं, चार लोगों को संबोधित करने लगते हैं, कोई प्रेजेंटेशन देने की कोशिश करते हैं, कोई असाइनमेंट सबमिट कर रहे होते हैं जो कि वीडियो में हो या ऑडियो में हो, तो अचानक आप महसूस करते हैं कि आपकी आवाज़ में अर, हम, हम्म जैसी निरर्थक ध्वनियाँ शामिल हो जाती हैं, जिन्हें verbal tics कहा जाता है। भाषा विज्ञान की भाषा में इन्हें डिसफ्लुएंसीज कहा जाता है। फ्लुएंस यानी प्रवाह, डिसफ्लुएंसी यानी प्रवाह में बाधा। ऐसा क्यों होता है? भाषा वैज्ञानिक आमतौर पर मसलन नोम चॉम्स्की साफ-साफ इसे निरर्थक या भाषा में त्रुटियां या एरर की तरह देखते हैं। हालाँकि कुछ अन्य भाषा वैज्ञानिक ये मानते हैं कि इनकी, इनका भी संप्रेषण में एक योगदान होता है, लेकिन सामान्यतः औपचारिक संप्रेषण में ये एक बाधा ही है। आखिर हम इन बाधाओं को अपनी प्रवाह में पाते क्यों और क्या तरीका हो कि इनसे मुक्ति पाई जा सके? सामान्यतः इसकी वजह केवल यह होती है कि संप्रेषण में आप सहज नहीं, आप जो आपका सहज व्यक्तित्व है और उसके अनुरूप जो संप्रेषण है वह नहीं कर रहे हैं। और स्वाभाविक है कि जब आप मंच पर हैं या आप, आप पर लोगों का ध्यान है और आपको पर औपचारिक होने का दबाव है, तब आप में ये निरर्थक ध्वनियां आ सकती हैं। मैं केवल दो छोटी-छोटी टिप्स से बताने की कोशिश करूँगा कि आप इनसे कैसे मुक्ति पा सकते हैं। तो फिर ये टिप्स क्या हैं, किस तरीके से आप इन अर, हम, आ से मुक्ति पा सकते हैं? मेरे अनुसार पहला तरीका है रोको और टोको। जाहिर है कि कोई और तो यह करेगा नहीं, आपको खुद को पहचानने के लिए विवश करना होगा कि आप किन ध्वनियों का इस्तेमाल करते हैं और कितनी बार करते हैं। एक आसान तरीका है कि अपने सामने बोर्ड पर बड़ा-बड़ा लिख लीजिए ऐ, आ या जो भी ध्वनि आप उच्चारण करते हैं ऐसे में, और कोशिश कीजिए कि आप उन्हें गिनने की कोशिश करें या फिर उस पर एक बड़ा सा क्रॉस लगा दीजिए। इससे होगा ये कि आपका दिमाग जब भी आप ऐसी ध्वनि बोल रहे होंगे उसे वह क्रॉस याद आएगा और इस तरीके से आपका दिमाग आमतौर पर इन्हें गलती की तरह पहचानने लगेगा और इससे धीमे-धीमे आप इससे मुक्ति पा सकते हैं। याद रखिए, एक प्रभावशील वक्तव्य से ज्यादा प्रभावी वक्तव्य कुछ नहीं होता। दूसरी अन्य तकनीक जो कि आजकल बहुत आसान है वह यह है कि आप अपनी आवाज को रिकॉर्ड करें और सुनें, जो आप आसानी से किसी भी स्मार्टफोन पर कर सकते हैं।
ये जितना आसान लगता है वैसे उतना आसान है नहीं, क्योंकि तकनीकी तौर पर तो ये आसान है। लेकिन आप मानेंगे कि एक मनोवैज्ञानिक सत्य यह है कि हम में से अधिकांश को अपनी आवाज़ बुरी लगती है। मुझे अपनी आवाज़ बुरी लगती है, आपको अपनी आवाज़ बुरी लगेगी। ये मनुष्य की प्रकृति में है कि हम चूँकि आमतौर पर दूसरे लोगों को सुनते हैं और अपने लोगों को, अपनी आवाज़ को हम कान के रास्ते नहीं सुनते। इस वजह से आमतौर पर हमें अपनी आवाज़ अच्छी नहीं लगती। लेकिन अगर आप एक बार इस शुरुआती बाधा को पार कर लें और अपनी आवाज़ को लगातार सुनें तो आप पहचानेंगे कि कहाँ कहाँ आप आ, आए, हूँ का इस्तेमाल करते हैं और बाद में उसे हटा लें। इन दो छोटी छोटी युक्तियों का इस्तेमाल कीजिए और इस अर, आए, हम से मुक्ति पाइए। Thank you.